नमस्कार दोस्तों, प्रकाश क्लासेस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, कल की क्लास में हमने संविधान के भाग एक के बारे में पढ़ा था। आज हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे और आज का हमारा टॉपिक होगा संविधान का भाग दो। तो संविधान का भाग दो है, इसमें है क्या? तो इसमें दी गई है नागरिकता। संविधान के भाग दो में नागरिकता से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं और इसमें कुल मिला के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक के अनुच्छेद शामिल किए गए हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये नागरिकता होता क्या है। ये नागरिकता जो होती है ये एक ऐसा अधिकार होता है, इस तरह का एक तरह प्रमाण पत्र होता है कि जिस देश के लोगों को ये अधिकार मिला हुआ होता है उस देश के वही लोग कुछ विशेष अधिकार धारण कर पाते हैं। कुछ कानूनी अधिकार होते हैं, कुछ राजनीतिक अधिकार होते हैं, वो सिर्फ उन नागरिकों को ही मिलते हैं। इसके अलावा जो हमारे देश के संवैधानिक पद होते हैं उन पदों पर सिर्फ और सिर्फ उस देश के नागरिक ही बैठ सकते हैं, बाकी किसी भी व्यक्ति को उस पद को धारण करने की अनुमति नहीं होती है। तो किसी भी देश में या तो नागरिक हो सकते हैं या तो विदेशी हो सकते हैं। जैसे मान लिया भारत में ही अमेरिका का कोई व्यक्ति घूमने आया है, तो वो घूमने आया है तो वो विदेशी है, वो आराम से घूमे फिरे कुछ भी करे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसको नागरिकों वाले अधिकार थोड़ी मिल जाएंगे। ऐसा थोड़ी कि उससे कह दिया जाए कि राष्ट्रपति के लिए चुनाव हो रहे हैं, आइए आप इलेक्शन लड़िए, घूमने आए हुए हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता है। वो सिर्फ भारत का नागरिक ही ऐसे पद के लिए चुनाव लड़ सकता है। तो ये जो नागरिकता किसको मिलनी चाहिए किसको नहीं मिलनी चाहिए, ये संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में दिए गए हैं। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधान है, तो वो हो जाएगा आपका भाग दो। और अगर आपसे अनुच्छेद पूछे जाते हैं तो अनुच्छेद हो जाएंगे पाँच से ग्यारह। अब इस सभी अनुच्छेद को हम अलग-अलग पढ़ेंगे। सबसे पहले हैं हम इन अनुच्छेद को तीन भागों में बांट लेंगे। जो हमारा पहला भाग होगा इसमें हमारा अनुच्छेद पाँच से आठ आएंगे और दूसरे हमारी कैटेगरी में अनुच्छेद नौ नौ आ जाएगा और जो हमारी तीसरी कैटेगरी है इसमें अनुच्छेद दस और ग्यारह। तीन भागों में हम इसको बांट के पढ़ेंगे, अनुच्छेद पाँच से आठ, अनुच्छेद नौ और अनुच्छेद दस और ग्यारह। अनुच्छेद पाँच से आठ तक जो प्रावधान हैं इसमें नागरिकता मिलने से संबंधित प्रावधान है।
नागरिकता मिलने से संबंधित प्रावधान है। जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय किस व्यक्ति को नागरिकता मिलनी चाहिए और किस व्यक्ति को नागरिकता नहीं मिलनी चाहिए, ये हमारे प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद 5 से 8 तक। जो अनुच्छेद 9 है, इस अनुच्छेद 9 में बताया गया है नागरिकता की समाप्ति, कि नागरिकता की समाप्ति कैसे होगी। और अनुच्छेद 10 और 11 जो है, इसमें नागरिकता से संबंधित संसद की शक्तियां दी गई हैं कि नागरिकता से संबंधित क्या-क्या प्रावधान किए जाएंगे, ये प्रावधान कौन करेगा, संसद, और किस तरह से करेगी, ये प्रावधान दिए गए हैं अनुच्छेद 10 और 11 में। क्योंकि नागरिकता हमारा संघ सूची का विषय है तो नागरिकता से संबंधित कानून संसद बनाती है। और चूंकि जब संविधान लागू हुआ उस समय ज़्यादा इतना समय नहीं था कि हम किसको कैसे करके जो है नागरिकता देंगे या नहीं देंगे, तो उस समय के आधार पे अनुच्छेद 5 से 8 तक प्रावधान कर दिए गए। लेकिन उसके बाद आगे आने वाले समय में किस तरह से लोगों को नागरिकता दी जाएगी ये छोड़ दिया गया संसद पे। तो संसद ने इससे संबंधित एक कानून भी बनाया है, उसको हम लोग आगे देखेंगे। पहले हम लोग अनुच्छेद 5 से 8 तक के प्रावधानों को देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। देखिए हम लोग देखते हैं इस सबसे पहले अपना संविधान का अनुच्छेद 5। संविधान का अनुच्छेद 5 क्या कहता है कि जब संविधान प्रारंभ हुआ था उस समय किसे किसे भारत का नागरिक माना जाना चाहिए। तो इसमें तीन बातें दी गई हैं, इनमें से तीन में से कोई भी एक शर्त पूरी होनी चाहिए। यानी कि संविधान प्रारंभ होने के समय प्रत्येक वह व्यक्ति भारत का नागरिक होगा जिसका जन्म जिसका जन्म भारत में हुआ हो। अगर उसका जन्म भारत में हुआ है तो वह व्यक्ति संविधान प्रारंभ होने के समय अगर उसका जन्म भारत में हुआ है तब वह व्यक्ति भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। दूसरी बात, अगर मान लिया उसका जन्म भारत में नहीं हुआ है तो उसके माता-पिता, उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ हो, या तो उसका जन्म भारत में हुआ हो, अगर उसका जन्म भारत में नहीं हुआ है तो उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ हो। अगर ये भी नहीं है, मतलब ना तो उसका जन्म भारत में हुआ है ना उसके माता-पिता का जन्म भारत में हुआ है, तब उसको किस आधार पर नागरिकता मिलेगी। तो इसी में तीसरा पॉइंट जोड़ा गया है कि वह संविधान प्रारंभ होने से पूर्व ठीक पाँच वर्ष से भारत में रह रहा हो, मतलब या तो उसका जन्म भारत में हुआ हो तो वह भारत का नागरिक मान लिया जाएगा, अगर उसका जन्म नहीं हुआ है तो उसके माता या पिता, माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो तब भी वह भारत का नागरिक माना जाएगा। अगर ऐसा भी नहीं है तो तीसरी शर्त ये होती है कि वह संविधान प्रारंभ होने से पाँच वर्ष पहले से भारत में रह रहा हो, तो संविधान के अनुच्छेद पाँच के आधार पर उसको नागरिकता मिल जाएगी। जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय जो हमारे पूर्वज थे, जैसे हमारे दादा दादी नाना नानी वगैरह, उनको सबको जन्म के आधार पर ही भारत की नागरिकता मिली थी, क्योंकि उनका सबका जन्म ही भारत में हुआ था। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो जन्म लेने वाले लोग थे उन्नीस सौ पचास के बाद, तो उनको तो इस आधार पर नागरिकता मिलती नहीं, तो उनको नागरिकता का आधार बना ये कि उनके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो। अब कुछ लोग ऐसे भी थे जिनका जन्म भारत में नहीं हुआ था और ना उनके माता पिता का जन्म भारत में हुआ था, लेकिन भारत की आज़ादी की लड़ाई में उनका एक बहुत विशेष योगदान रहा। तो अगर वो चाहते हैं कि उनको भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए तो क्या उनको नागरिकता नहीं देते? तो उसके लिए ये तीसरा प्रावधान जोड़ा गया। जैसे मान लिया, छोटा सा एग्जाम्पल ले सकते हैं एनी बेसेंट का। जो एनी बेसेंट हैं उनका जन्म तो भारत में हुआ नहीं, ना उनके माता पिता का जन्म भारत में हुआ, लेकिन आज़ादी की लड़ाई में उनका एक विशेष योगदान रहा, तो उनको इस आधार पे भारत की नागरिकता देने का प्रावधान किया गया। जो पाकिस्तान से भारत आए हुए कुछ लोग, इनके लिए अनुच्छेद छः में नागरिकता से संबंधित प्रावधान किए गए। जैसे जब ये निश्चय हो गया कि अब भारत और पाकिस्तान दो देश बनने ही बनने हैं, तो कुछ लोग ऐसे थे जो पाकिस्तान से भारत आ रहे थे, कुछ लोग ऐसे थे जो भारत से पाकिस्तान जा रहे थे। तो जो भारत से, जो पाकिस्तान से भारत आ रहे हैं तो उनके लिए नागरिकता से संबंधित कुछ ना कुछ प्रावधान करने पड़ेंगे। तो ये इनके लिए एक डेट फिक्स की गई उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस। तो इस 19 जुलाई 1948 को भारत और पाकिस्तान के बीच एक परमिट सिस्टम लागू किया गया था। तो इसको डेट को आधार बना लिया गया कि इस डेट से पहले जो भी लोग भारत में आ चुके हैं उनके लिए कोई भी प्रक्रिया नहीं है, वो भारत के नागरिक ऐसे ही मान लिए गए। लेकिन अगर ये लोग 19 जुलाई 1948 के बाद आ रहे हैं, तो उनके लिए एक प्रोसीजर बनाया गया कि आप यहाँ छः माह रहो। ऐसा थोड़ी आज आए हैं, नागरिकता ले ली, कुछ समय बाद उनको लगा कि नहीं भारत में नहीं रहना है, फिर से पाक, पाकिस्तान वापस चलेगा। तो उसके लिए आपको फॉलो करने पड़ेंगे कुछ प्रोसीजर्स, आपको छः माह यहाँ पे रहना पड़ेगा, उसके बाद आप नागरिकता के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो और फिर आप भारत के नागरिक बन सकते हो। ये अनुच्छेद छः में प्रावधान किया गया। अनुच्छेद सात में क्या प्रावधान किया गया, जैसे जब भारत और पाकिस्तान दो हिस्सों में बट रहा था तो कुछ लोगों को ऐसा लग रहा था कि हमें तो एक अलग देश मिल ही गया है पाकिस्तान, तो क्यों ना पाकिस्तान चले। अब पाकिस्तान चले गए, जब पाकिस्तान चले गए तो वहाँ देखा कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब है, भारत तो तब भी ठीक ठाक है, तो सोचा डिसीजन गलत हो गया, वापस चलते हैं फिर से भारत। लेकिन अब चूंकि भारत से पाकिस्तान चले गए थे, फिर से भारत आए हैं, तो कुछ तो जो है प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी। ऐसी थोड़ी है कि जब मन हुआ तो पाकिस्तान चले गए, जब मन हुआ तो भारत चले गए, तो कुछ तो प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी। तो उसके लिए प्रक्रिया ये अपनाई गई कि आप यहाँ पे आएँ, आपको छः महीने तक रहना पड़ेगा और उसके बाद आपको नागरिकता के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। जो संविधान का अनुच्छेद आठ है, ये आठ कहता है जो ऐसे लोग जो भारत से बाहर रह रहे हैं, जैसे मान लिया इसमें हम पीआईओ को शामिल कर सकते हैं, ओसीआई को शामिल कर सकते हैं, या फिर एनआरआई के बच्चे होते हैं, इनका जन्म मान लिया किसी दूसरी धरती पे हुआ है, या जो हमारे विदेशी राजदूत वगैरह होते हैं वो किसी दूसरे देश में उनकी पोस्टिंग है और वहीं पे उनके बच्चे का जन्म हुआ है, तो उनको नागरिकता से संबंधित क्या प्रावधान होंगे। या फिर मान लिया कोई विदेशी व्यक्ति हमारे यहाँ आया है, हेलीकॉप्टर से आया है और भारत में जैसे ही लैंड किया तुरंत उसको जो है बच्चा हो गया, तो इस तरह के नागरिकों के लिए क्या प्रावधान किए जाएंगे, ये प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद आठ में। तो हमारे संविधान के अनुच्छेद पाँच, छः, सात, आठ इन चार में नागरिकता से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ये सभी प्रावधान उस समय के लिए प्रासंगिक थे जब हमारा संविधान लागू हुआ था। आज के समय पे जो हमारे नागरिकता से संबंधित जितने भी प्रावधान लागू होते हैं वो नागरिकता अधिनियम से लागू होते हैं, जो अभी हम आगे देखेंगे। इतना नोट करिए, तब तक हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अब संविधान का अनुच्छेद नौ क्या कहता है। संविधान का अनुच्छेद नौ नागरिकता की समाप्ति से संबंधित है कि नागरिकता कैसे किसी व्यक्ति की समाप्त की जा सकती है। जैसे मान लिया भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान किया गया है। एकल नागरिकता, एकल नागरिकता का मतलब ये होता है कि भारत में सिर्फ देश की नागरिकता होगी, राज्यों की नागरिकता नहीं होगी। और इस एकल नागरिकता का दूसरा मतलब ये होता है कि भारत का नागरिक सिर्फ भारत की ही नागरिकता स्वीकार करेगा, जैसे ही वो किसी दूसरे देश की नागरिकता स्वीकार करता है उसकी भारत की नागरिकता अपने आप समाप्त हो जाएगी। जैसे मान लिया कोई व्यक्ति भारत का नागरिक है, छोटा सा एग्जाम्पल मैं खुद का एग्जाम्पल दूं कि अगर मैं भारत का नागरिक हूं और अभी मैंने क्या किया, नेपाल की नागरिकता स्वीकार कर ली या अमेरिका की नागरिकता स्वीकार कर ली, तो जैसे ही मैं दूसरे देश की नागरिकता स्वीकार करता हूँ, बिना किसी तरीके से, बिना किसी जो है कानूनी प्रक्रिया के मेरी नागरिकता भारत की समाप्त हो जाएगी। तो ये बात कही गई अनुच्छेद 9 में कि यदि भारत का कोई भी नागरिक किसी दूसरे देश की नागरिकता स्वीकार करता है तो उसकी भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। अनुच्छेद 10 और अनुच्छेद 11, इसमें नागरिकता से संबंधित प्रावधानों के लिए संसद को कुछ अधिकार दिए गए हैं। अनुच्छेद 10 में कहा गया है कि मतलब संसद यूं ही किसी भी व्यक्ति की नागरिकता समाप्त नहीं कर सकती। जैसे मान लिया अगर कोई हमारे देश की संसद है, वो अगर किसी व्यक्ति की नागरिकता समाप्त करनी है तो ऐसे ही नहीं कर सकती, उसके लिए पूरी एक प्रोसीजर लाना पड़ेगा। अगर संसद को अधिकार दे दिया जाए कि किसी भी व्यक्ति की नागरिकता समाप्त कर दे, तब तो फिर उसका राजनीतिक रूप से दुरुपयोग कर लिया जाएगा। जो पार्टी सत्ता में होगी वो विपक्षी पार्टियों को जो है नागरिकता ही समाप्त कर देगी, नागरिकता समाप्त कर देगी तो इलेक्शन ही नहीं लड़ पाएंगे और तानाशाही आ जाएगी। तो इस वजह से संसद को कुछ अधिकार दिए गए हैं कि वो किसी भी व्यक्ति की नागरिकता को यूं ही समाप्त नहीं कर सकती। और अनुच्छेद 11 में बताया गया है कि नागरिकता से संबंधित जो प्रावधान हैं उन पे कानून बनाने की शक्ति संसद को दी गई है। क्योंकि जो 5 से 8 तक जो प्रावधान दिए गए हैं ये उस समय के लिए दिए गए थे। आगे चल के अगर कोई नागरिकता से संबंधित कोई इशू खड़ा होता है तो उस पे संसद को अधिकार दिया गया है कि वह कानून बनाए। और संसद ने इसी अधिनियम का प्रयोग, इसी प्रावधान का प्रयोग करते हुए एक अधिनियम बनाया था, नागरिकता अधिनियम 1955। इसमें संशोधन भी हुए हैं। 1986 में संशोधन हुआ है पहला संशोधन, फिर 2002 में संशोधन हुआ है, उन्नीस सौ बानवे में भी संशोधन हुआ है। तो इस तरह से संशोधन भी हुए हैं। अभी हाल ही में इस भी इसमें संशोधन हुआ है। इस नागरिकता अधिनियम को हम लोग अगली क्लास में देखेंगे। और आज हमने संविधान के भाग दो को देखा है और इसी भाग का एक अगला हिस्सा आ जाएगा हमारा नागरिकता अधिनियम 1955। अभी इसको हम नहीं देखेंगे वरना वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसको हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे।